आस्वालिकों विवर्स, बगैर मेडिशन खाए आप बड़े से बड़ा दर्द भी फत्म कह सकते हैं, इंशालाद, अब इसमें क्या है जी, अगर तो दर्द आपके वैस्टी की वाज़ा से आए, तो इंशालाद भी फत्म हो जाएगा, अगर दर्द आपके ब्लड के क्लाउ कुमार साफ तक पॉंक्ती रहें, और बेल आइकान को लाज़मी प्रेस करें, ताके मेरी तमाम वीडियो आपके देहली से तक आएं, थेंक्यू, जजाक अलाद अब इसके पिछे और दी रीजन्स हैं, आपको जॉइंट फ्लैक्स का मसला है, जॉइंट में फ्लैक्सेशन नहीं है, जॉइंट में लॉब्रिकेशन नहीं है, जॉइंट पे कोई चोड़ बगरा लगी है, तो वो दर्द कम नहीं होगी अब यह जी अगर तो वजन्स ज्यादा है, तो सिर्फ यह दो चीज़ें आप खाएं तो वजन्स बीट कम होगा और दर्दे में नहीं होगी, चाहिए वो जिसम के किसी भी इसमें दर्दें चाहिए, वो लो बेक पेन है, मिल बेक पेन है, या आपके नहीं ही पेन अब यह जी दा, चीनी और नॉग, यह दोनों बराबर वजन में आपने आदा आदा चमच इसका पाउपर लें, छोटे वाला चमच, यह टेट कप पाणी में डालें, जब एक कप रहागा इसको अतार कि जो शूगर के पेशन्ट नहीं है, डावेटिस के पेशन्ट नहीं ह अगर यह कवह इस्तावाल कर लिखते हैं आप सिर्फ एक महिना इससे वजन मी लीचे आएगा, इससे ब्लड की सर्क्लेशन मी ठीख होगी, इससे इंशालला दर्दें भी खतम हो जाएगी, चाहे इसमें आपके हाल पांस होते हैं, चाहे आपके दंदें दर्द करते हैं, द को लोग अनार के जूस का इस्तावाल कर दें, अनार के जूस उन लोगों का उक्यम के ब्लड में गाना परना है, अनार के जूस ब्लड के गरेपन को फातम करेगा, सिर्का सिर्का इस्तावाल करें, वह भी ब्लड की सर्क्लेशन को बनाएगा है, इन्शालला, फ्रेश जूस इसको आप टेवल स्पून आप दूद के साथ ले लें इन्शाला यह नहीं है कि आप दो इनल यूज करेंगे सिर्फ वागते के सामार से दर्ते निसंकी पतम हो जाए अगर जिन उसका सामार करते हैं आपको अच्छे नतायज मिलते हैं तो लाज़की आपका फीड़बेक पताद चले कि इसनस्री की कितनी अफवाधियत हैं तो इन्शाला मिलेगे कि नेक्स सुडियो में अलाव का हमें नासीरो खुत लिया जजाकाला अलाव दो